हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल बायवेडिक्स में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद जरूरी वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे डाइबिटीस से जुड़ी कुछ सावधानियों के बारे में जी यहां दोस्तों अगर आप डाइबिटीस के मरेज हैं तो दिन के शुरूरात करते हुए यानि सुभे उठने के तुरंत बात आप कभी भी ये काम ना करें जिसके बारे में आज हम आपको डिटेल में बताएंगे और आप अगर इन बातों को फॉलो करेंगे तो निशित र जरूरी है कि वो अपनी डाइट का खास ध्यान रखें आपको बताओं कि अगर आपको डाइबिटीस की समस्या है तो आप जो भी कुछ सुभे खाते हैं या करते हैं उस सब का असर आपके दिन भर के ब्लेट शुगर लेवल पर पढ़ता है तो आप ध्यान दीजे कि अगर आप सुभे कोई ऐसी चीच खा ले या कोई ऐसा काम करें जिससे दिन भर आपका ब्लेट शुगर लेवल बढ़ा रहे तो ये आपके लिए काफी खतरनाग बात होगी इसलिए आज हम आपके लिए ऐसी जानकारी लाए हैं जिसमें हम आपको कुछ ऐसी बाते बताएंगे ज इसको अगर आप फॉलो करेंगे तो निशित रूप से दिन भर आपका ब्लेट शुगर बढ़ेगा नहीं और नियंतरित भी रहेगा तो इसमें सबसे पहले नमबर पर आपको करना है कि देर तक नहीं सोना है अगर आपको डाइबिटीज है तो रोजाना सुभे जल्दी उ नहीं पीते हैं तो ये एक गलत बात है आपको रोजाना सुभे उठकर परियात मात्रा में गुन-गुना पानी पीना चाहिए ऐसा करने से आपका शरीर हाइडरेटिड रहेगा और जब हाइडरेटिड रहेगा तो आपकी मेटाबॉलिजम भेतर रहेगी और पेट चाई या कॉफी पीते हैं तो आपको एस्रेडिटी कब्स या फिर गैस्ट्रिक समस्याएं हो सकती हैं जिसके कारण कहीं ना कहीं आपका ब्लेट शुकर लेवल भी प्रभावित हो सकता है दोस्तों अगर आप सुभे उठकर के कुछ पीना चाहते हैं तो आपको करते हैं रोजाना तो निश्चित रूप से ये अच्छी बात है लेकिन अगर आपको डैबिटीज है तो भारी एक्सराइज आपके लिए ठीक नहीं है दोस्तों ये निश्चित रूप से आपको नुकसान पहुचाएगी तो आप जब भी एक्सराइज करें हलकी करती में आप 8 से 8.5 बजे तक नाश्ता जरूर कर ले अगर इस समय आप नाश्ता करते हैं तो इससे आपकी दिन भर की ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रह सकती है अगर आप कोई मेहनत वाला काम करते हैं तो आपको नाश्ता हैवी करना चाहिए लेकिन अगर आपकी को कोई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो दोस्तों तो प्लीज हमें लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भी करें